Students, how are you? I am fine and hope you all are fine. And today we have to talk about the <clears throat> new exercise and, and the rest topic of chapter number 12 of class 5, the communications and communication के साथ साथ हम लोग जो है चैप्टर नंबर 12 को पढ़ रहे थे। Communication के साथ हमारा जो चैप्टर था वो था Communication में बदलाव कैसे कर सकते हैं, तो चेंजिंग और मीन्स ऑफ Communication के बारे में हम लोग स्टडी कर रहे थे। उसमें हम लोगों ने Communication का डेफिनेशन को स्टैंड कर लिया था, अंडरस्टैंड कर लिया था कि Communication is the process of expressing words, thoughts and ideas to other in different ways. या Communication is the way to exchanges our messages, information, thoughts and ideas to other. यानी कि Communication का मतलब यही होता है कि हम अपने सोच, अपने विचार, अपने बात को, अपने मैसेज को दूसरे के तक पहुंचाने की प्रक्रिया ही Communication यानी जो है संचार कहलाती है। हम लोगों ने संचार का इतिहास भी पढ़ा, हिस्ट्री ऑफ Communication भी पढ़ा। तो हिस्ट्री ऑफ Communication में हम लोगों ने देखा कि किस प्रकार लोग जो हैं अपने पहले के समय में लोग कैसे अपने दूसरे लोगों से जुड़ा करते थे, कैसे भाषा का विकास हुआ और भाषा में कई एक भाषा का विकास हुआ और वो भाषा को कैसे लिखा और पढ़ा जाने लगा गया। तो भाषा जब आप पढ़ेंगे, जब ग्रामर में आप पढ़ोगे, ग्रामर पोर्शन में, if you have to read in a grammar portion that you have to read there are what is language and how language is the very important part of the grammar. और ग्रामर में लैंग्वेज को सीखना बहुत ज़रूरी है। और लैंग्वेज इसीलिए तीन बुक बनाए गए हैं, इंग्लिश को तीन भागों में भागों में बांटा गया है ना। तो एक इंग्लिश लैंग्वेज होता है जिसमें हम लोग भाषा को सीखते हैं, how we have to practice the language. English practice language पढ़ते हैं ना एक बुक, तो उसमें ग्रामर से संबंधित व्याकरण में लैंग्वेज बताया जाता है, भाषा। भाषा का दो रूप बताया जाता है, एक ओरल और एक रिटन, एक मौखिक और एक लिखित। तो आखिर में जो लिखित भाषा है या जो मौखिक भाषा है, इसका विकास, इसका इतिहास क्या रहा? इसका इतिहास यही रहा कि पहले के लोग बोल करके अपनी बात को, या कोई भी कला बना करके, कोई भी चित्रण करके, गुफाओं में चित्रण करते थे या कुछ ऐसे सिंबल बनाते थे जिससे लोग उसे पकड़ लेते थे कि अच्छा ये ये सिंबल ये काम कर रहा है, है ना। पहले आदि मानव जो गुफा में रहते थे तो वो इस तरह का सिंबलाइजेशन करते थे जिससे कि वो सिंबल ये बता उनको उनको एक एक बात, बातें बताने का काम करता था। तो इसी से भाषा का आविष्कार हुआ और भाषा का हर हर भाषा को लिखा जाने लगा, एक स्क्रिप्ट बनाया गया, एक लिपि के अनुसार। तो script script is a way of writing any language. किसी भी भाषा को लिखने की एक प्रक्रिया ही लिपि कहलाती है, है ना। तो हम लोग जैसे हिंदी की लिपि देवनागरी है, इंग्लिश की लिपि रोमन है, तो इस तरह से जो स्क्रिप्ट है वो एक वे है जिससे हम किसी भी भाषा को शुद्ध शुद्ध लिख सकते हैं। हालांकि ग्रामर जरूरी है, लेकिन हम लोग को लिखने के लिए स्क्रिप्ट की नॉलेज होनी चाहिए, है ना। तो स्क्रिप्ट नहीं है, स्क्रिप्ट आता है एग्जाम में लिखने के लिए तो बहुत बच्चे लिखते हैं उसे स्क्रिप्ट में देवनागरी। ओके, पहले के अगर इतिहास देखें तो पहले के लोग जो हैं अलग-अलग तरीके से ड्रम बीटेंस, ड्रम को पीटते थे। तो मानो कि अगर सब जगह घूमते थे ड्रम पीट के तो अलग-अलग तरह का उसका सिंबल होता था। कुछ लोग खुशियों के लिए ड्रम पीटा करते थे, कुछ लोग दुख में भी ड्रम पीटा करते थे, कुछ डेंजरस का ड्रम था, अलग-अलग तरह का उसका ट्विनिंग होता था, जिससे कि लोग, अफ्रीका की बात बता रहा हूँ, अफ्रीका में जो आदि मानव रहते थे तो वो उनको कोई भाषा नहीं आती थी बोलने, वो अपने मैसेज को दूसरे तक पहुंचाने के लिए एक ड्रम का सहारा लेते थे, एक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट का सहारा लेते थे। इस म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट से वो ड्रम को पीटते थे और चारों तरफ एक अलग तरह का ड्रम, जिससे कि पता चले कि ये ड्रम से खुशी का माहौल है, इस ड्रम से दुख का माहौल है, इस ड्रम से किसी तरह का खतरा आने वाला है, तो लोग वहां पर जान गए थे। लेकिन निरंतर आज हंड्रेड ईयर्स बीत जाने के बाद आज हमारे Communication में काफ़ी ज़्यादा सुधार आया है। और Communication को हम लोग पढ़ चुके थे कि there are there are of two types of communication, personal and mass communication. और मास Communication में भी हम लोग एंटर कर चुके थे और मास Communication में हम लोग पढ़ रहे थे न्यूज़पेपर और मैगजीन। तो हम लोग बता, हमको बताना था एक बात जॉन गुटेनबर्ग के बारे में। जॉन गुटेनबर्ग कौन था, ध्यान से सुनिएगा। जॉन गुटेनबर्ग जो था वो एक एक डिस्कवरर था जॉन गुटेनबर्ग, जो जर्मनी में इनका जन्म हुआ था। इनका जन्म कहाँ हुआ था? जर्मनी। ये जर्मन थे, जर्मन नागरिक थे, इसलिए चूंकि ये जर्मनी में इनका जन्म हुआ। तो कहा जाता है कि अगर इनके बारे में अगर हम लोग देखें तो, तो जॉन गुटेनबर्ग जो थे उन्होंने प्रिंटिंग प्रेस ना, छपाई प्रेस का निर्माण किया, छपाई अभियान 600 साल पहले। कहा जाता है कि इनके माता-पिता जो थे वो जो थे वो जर्मनी के ही एक साधारण परिवार से, जनरल फैमिली से बिलोंग करते थे। तो भाई एक बार क्या हुआ कि वो बाइबल जो था, बाइबल जो किताब होती थी, तो वो बाइबल किताब चूँकि क्रिश्चियन थे, चूँकि वो क्रिश्चियन कंट्री था, तो वहाँ पर जो बाइबल होती थी वो किताब बहुत कम होती थी, क्योंकि उस समय वहाँ पर जो है वो बड़ा बड़ा मशीन नहीं था और जो कॉपी करने वाला, प्रिंट करने वाला जो मशीन होता था उसका आविष्कार अभी तक नहीं हुआ था। तो लोग हाथ से ही उस किताब को लिखा करते थे, बाइबल जो किताब है उसको हाथ से लिखा करते थे, इसीलिए वो ज़्यादातर लोगों के पास नहीं होता था। वो बहुत ही बड़े बड़े अमीर लोगों के पास या चर्च में जो पूजा कराते हैं प्राइस्ट, पादरी, फादर, उनके पास होते थे, वही उनको टीच करते थे। ध्यान से समझिएगा। और माता पिता वो बाइबल की स्टोरी सुनने के लिए चर्च जाया करते थे। चर्च में काफ़ी भीड़ हुआ करती थी, चूँकि किताब नहीं था उनके पास बाइबल पढ़ने का, तो कोई भी समारोह में या कोई भी स्टोरी सुनने के लिए जीसस क्राइस्ट का वो वहाँ जाते थे। और उसमें गुटेनबर्ग भी जाते थे अपने माता पिता के साथ, छोटे थे तो बड़ा ही उनको अफसोस लगता था। वो माता पिता से पूछते थे कि क्या हमारे पास भी ये किताब नहीं हो सकता है? तो बोलते थे नहीं बेटा, ये हाथ से लिखा जाता है और ये सभी के पास नहीं हो सकता है, कोई बड़े व्यक्ति या रिच मैन के पास ही हो सकता है। और तब से उनके मन में ये ख्याल आया कि क्यों ना ये किताब को किसी तरह से इसको कैसे छपा छापा जाए। और उन्होंने लकड़ी के गट्ठर में वो लेटर लिखना शुरू किया और उसी से प्रिंट बनाना शुरू किया और धीरे-धीरे उन्होंने एक बड़े से मशीन प्रिंटिंग प्रेस का आविष्कार किया। और उसी प्रिंटिंग प्रेस का आविष्कार करने के बाद जर्मनी में चारों तरफ जो है बाइबल किताब की पूरी तरह से भरमार हो गई, सभी के पास किताब हो गया बाइबल का। अब समझ में आया? तो इस तरह से जॉन गुटेनबर्ग जो थे आगे चल के बहुत ही बड़े जो है प्रिंटर, प्रिंटिंग प्रेस का आविष्कार करने कारक कहलाए, प्रिंटिंग प्रेस के आविष्कारक जो है। और इन इनका बस यही धर्म था कि हम भी भगवान की प्रार्थना करें, और इसीलिए इन्होंने जो है इस किताब को छापने के लिए ये मशीन बनाया था बाइबल किताब को। बाइबल जो है क्रिश्चियन धर्म का पवित्र किताब होता है बच्चों। तो इस धर्म के लिए वो एक जो है मशीन प्रिंटिंग प्रेस जिसको कहते हैं, जिसमें एक बार में कई किताबों को प्रिंट किया जा सकता है, प्रिंट आउट किया जा सकता है, तो इसका आविष्कार किया। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। ये तो हुआ था न्यूज़पेपर एंड मैगजीन। आगे हम लोग अगर नेक्स्ट एक्सरसाइज में समझे तो वह है रेडियो। रेडियो का आविष्कार जो है गुग्लिमो मार्कोनी ने किया था। कहा जाता है कि ये बहुत ही सस्ता ट्रांसपोर्ट है। टेलीविज़न भी आप जा सकते हो कि उसमें आप सुन भी सकते हो, देख भी सकते हो, कोई भी न्यूज़ है, कोई भी इंटरटेनमेंट चीज़ें हैं, उसको हम लोग लुत्फ उठा सकते हैं। कहा जाता है कि टेलीविज़न को चैटर बॉक्स भी कहा जाता है, क्योंकि वो हमेशा दिन भर उसमें कुछ ना कुछ बोलते रहता है और कुछ ना कुछ दिखाते रहता है। तो इसमें कुछ ऐसे शिक्षा शिक्षा वाली बातें भी दिखाती हैं। हम लोग शिक्षा के जगत से डिस्कवरी चैनल देख सकते हैं, उसमें बहुत सारी चीज़ें जीवों के बारे में बताता है और कई ऐसे वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को भी घुमाता है। तो आप उसमें टेलीविज़न में डिस्कवरी चैनल को देख सकते हो। आगे है सिनेमा। सिनेमा जो है वो भी एक मास Communication का सबसे बेस्ट एग्जांपल है। मास Communication, एक सिनेमा को बहुत सारे लोग एक बार देखते हैं, यानी एक मैसेज को बहुत सारे लोगों के पास पहुंचना, यही तो मास Communication कहलाता है। What is mass communication? Mass communication is a way when we have to sending any one messages quick to the large number of people. तो आप एक मूवी निकाल रहे हो, एक डायरेक्टर मूवी बनाता है और उसको जब मूवी थिएटर में लगाता है तो हजारों हजार की संख्या में एक मैसेज को वो देखता है और उससे उसे पैसा भी मिलता है। तो सिनेमा जो है वो एक बेस्ट एग्जाम्पल है मास Communication का। कहा जाता है कि ये किताब, बुक भी एक मास Communication है, न्यूज़पेपर भी मास Communication है, चूंकि एक ही तरह का सिंपल सिम सेम बुक जैसे एसएसटी का मैं पढ़ा रहा हूँ वो आपके पास भी है। तो एक एक सब्जेक्ट और वो कई एक लोगों को क्या कर रहा है, ये प्रोवाइड करा रहा है। तो आखिर में ये बुक कहाँ से आया? प्रिंटिंग प्रेस का आविष्कार किया गया। कौन किया? John Gutenberg. Clear. Radio का आविष्कारक गुग्लियमो मार्कोनी था। याद रखिएगा कौन किसका आविष्कारक था, ये दिमाग में हमेशा रखना है। तो ये हो गया प्रिंटिंग प्रेस का आविष्कारक कहलाए, और रेडियो का आविष्कार किया था गुग्लिमो मार्कोनी। याद रखिएगा गुग्लिमो, सब एक ही जैसा नाम है इसलिए थोड़ा सा ध्यान देना होगा। गुग्लिमो, गुग्लिमो मार्कोनी, ठीक है। ये इन्होंने रेडियो का आविष्कार किया है ना। चलिए आगे, सिनेमा के बारे में पढ़ा ही दिया, रेडियो के बारे में पढ़ाया, टेलीविजन के बारे में पढ़ाया। एक है e book. E book reader like a Kindle have a become common these days. आज के समय में ई बुक रीडर काफी ज्यादा कॉमन बन चुका है। They save on paper and are easy to carry around. कहा जाता है कि ये एक किताब, एक, एक, एक मोबाइल फ़ोन की तरह ही है जिसमें आप न्यूज़पेपर आसानी से या किसी तरह का कोई भी चीज़ देख सकते हैं, एक टैब की तरह है। और सरकार आज बच्चों को पढ़ने के लिए भी टैब दे रही है, ई बुक दे रही है, जिससे कि वो आसानी से उसमें कोई भी तरह की जो है रिलेटेड बुक या कोई भी तरह के कोर्स जो है आसानी से उसमें देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं। अभी सरकार दे रही है ट्वेल्व के बच्चों को या ग्रेजुएशन के बच्चों को ये टैब की सुविधा दे रही है। आगे गुग्लिमो मार्कोनी के बारे में थोड़ा बता दूं, रेडियो के आविष्कारक थे। इनका जन्म इटली में हुआ और इन्होंने रेडियो का आविष्कार किया था। However the Indian physicist Jagdish Chandra Basu Bose was one of the first scientist to successfully show how radios wave travel.
कहा जाता है कि जगदीश जगदीश चंद्र बोस ने ही बताया था कि किस तरह से रेडियो सिग्नल जो है वो एक दूसरे से कनेक्ट होता है। इन्होंने ही बताया था। He did this in 1894, two years before Marconi. दो साल के ठीक उपरांत बाद इन्होंने भी एक रेडियो सिग्नल वेव की स्थापना की थी, जिसके कारण हम लोग आज हर हर बैंड पे गाना सुनते हैं, हर बैंड पे न्यूज़ सुनते हैं, अलग अलग क्षेत्रों के न्यूज़ रेडियो के माध्यम से सुन लेते हैं, और वो जगदीश चंद्र बोस के कारण ही संभव हो पाया। But Bose did not register his invention with the government. Marconi improved upon Bose invention and registered it in his name in 1896. Hence, he is known as the inventor of the radio. हालाँकि जगदीश चंद्र बोस ने अठारह सौ चौरानवे में ये चीज़ निकाली, लेकिन इसको और अच्छे से इम्प्रूव करके सरकारी रूप से, आधिकारिक रूप से रजिस्टर्ड किया किसने? गुग्लिमो मार्कोनी। इसीलिए इन्हें रेडियो का आविष्कारक गुग्लिमो मार्कोनी को अठारह सौ छियानवे में कहा जाने लगा। क्लियर? लेकिन दोनों की, दोनों के हेल्प से ही आज हम लोग रेडियो का आविष्कार देख सकते हैं या पढ़ सकते हैं। तो ये कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट्स है जो हम लोग पढ़ते हैं, समझते हैं। आगे है social media. What is social media? Social media is a means of mass communication that uses the internet to connect to a large audience. कहता है कि सोशल मीडिया क्या है? सोशल मीडिया एक ऐसा मास Communication का एक बेस्ट उदाहरण है जिससा, जिसका हम, जिससे इंटरनेट का उपयोग कर सकते हैं। इंटरनेट के उपयोग करने से हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा व्यक्ति, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों से जुड़ सकते हैं। जैसे it is interactive, it allows the user to create and post content and also allow them to respond to the content. कहा जाता है कि इसमें आ, सारे व्यक्ति की, आ, की को स्वीकार किया जाता है। कोई भी व्यक्ति जो है कुछ लिखा हुआ चीज़ पोस्ट करता है या अपने फोटो को पोस्ट करता है तो उस पर आप उसकी, उस पर आप प्रतिक्रिया या कमेंट कर सकते हो, लाइक कर सकते हो। Social media thereby enable social networking. कहा जाता है कि social media social networking site से चलता है। कहा जाता है कि सोशल नेटवर्किंग साइट में जैसे यूट्यूब हो गया, सबसे लोकप्रिय जो है, जिसमें वीडियोस चैनल होते हैं जिसको आप लाइक करते हैं, कमेंट करते हैं। अभी भी जो आप वीडियो हमारा जाएगा तो ये यूट्यूब पे जाएगा, जिस पे आप सभी बच्चे देखते हो, सब्सक्राइबर हो, उसको सब्सक्राइब करते हो, तो ये एक सोशल मीडिया से जुड़े हुए हैं। जिस मोबाइल फ़ोन में यूट्यूब नहीं होगा तो वो ये वीडियोज़ को नहीं देख पाएँगे। तो आप अपने ब्लॉग पे इसको इंस्टॉल करते हो तो ये एक सोशल मीडिया से है और इसमें आप जुड़ते हो, नेटवर्क, इस सोशल नेटवर्किंग साइट से कनेक्ट होते हो इंटरनेट के माध्यम से, और तब जो है आप हमारे वीडियोस को देख पाते हो। तो इस तरह से बहुत सारे ऐसे आज सोशल मीडिया के एक माध्यम हो गए, यूट्यूब हो गए, जो है ओपेरा मिनी हो गया, और बहुत सारा का फेसबुक हो गया, व्हाट्सअप हो गया, ट्विटर हो गया। हाँ, तो ये ये सब जो है वो आज धीरे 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 क्या हो रहा है, हमारे सोशल मीडिया में आगे बढ़ता जा रहा है। अब बच्चों एक हमारा लास्ट टॉपिक है, वो है the impact of satellite on communication. तो ये हम लोग देखेंगे सैटेलाइट का क्या प्रभाव है संचार के माध्यम में। तो संचार में सैटेलाइट का क्या जो है उपयोगिता है उसको देखेंगे, और ये हम लोग बृहस्पतिवार को इसको पढ़ के और सैटेलाइट के जो बातें हैं, नहीं तो अगर आगे समय बचा हुआ है तो इसको कंप्लीट आज चैप्टर करा देंगे, तो अगला चैप्टर चैप्टर थर्टीन चलेंगे। चलिए तीन मिनट है तो हम लोग लास्ट टॉपिक को देख ही लेते हैं, impact on of satellites on communication. ध्यान से देखिएगा बच्चों, द इम्पैक्ट चैप्टर ट्वेल्व का है एक topic last, the impact of satellites on communication. ठीक है, कहा जाता है कि संचार के लिए सैटेलाइट क्या होता है, सैटेलाइट यानी उपग्रह होता है। सैटेलाइट दो तरह के होते हैं, एक प्राकृतिक होता है जो नेचुरल सैटेलाइट होता है, जो कहा जाता है उपग्रह किसको कहते हैं, सैटेलाइट किसको कहते हैं, जो किसी ग्रह की परिक्रमा करे। जैसे हमारा पृथ्वी अर्थ हमारा एक प्लेनेट है, तो जो एक ऐसा बॉडी जो प्लेनेट किसी प्लेनेट की परिक्रमा करे, है ना, उसको उपग्रह कहते हैं। हाँ, और ग्रह किसको कहते हैं, जो सन की परिक्रमा करे, जो सूर्य की परिक्रमा करे उसे ग्रह कहते हैं। हाँ, और जो जो किसी ग्रह की परिक्रमा करे उसे उपग्रह कहते हैं, यानी सैटेलाइट कहते हैं। तो satellite are of two types, natural satellite, तो नेचुरल सैटेलाइट तो एक ही है, बता सकते हो कौन है? Who is the natural satellite? Only one, moon, चांद। हमारे पृथ्वी का, अर्थ का, अर्थ एक प्लेनेट है ना, तो अर्थ एक प्लेनेट है, तो उसका एक नेचुरल सैटेलाइट कौन है? कौन है बताइए? मून है, चांद है। क्योंकि चांद जो है पृथ्वी की परिक्रमा करता है, इसीलिए चांद जो है पृथ्वी का उपग्रह है, एक उपग्रह है, है ना। तो अभी हम लोग इस सैटेलाइट मून के बारे में नहीं पढ़ रहे हैं, अभी हम लोग पढ़ रहे हैं नेचुरल नहीं, आर्टिफिशियल, यानी मानव के द्वारा मैनमेड सैटेलाइट के बारे में पढ़ रहे हैं। जो मानव के द्वारा सैटेलाइट बनाया गया उस सैटेलाइट के बारे में हम लोग परिचर्चा कर रहे हैं यहाँ पर। क्लियर? तो चलिए The use of communication satellite has brought about many changes in the way people communicate. कहा जाता है कि Communication का उपयोग सैटेलाइट में बहुत सारे बदलावों को ला सकता है, के बारे में बता सकता है। Satellites travel around the earth in space from where they receive and send signal to earth. कहा जाता है कि सैटेलाइट जो है वो पृथ्वी के चारों तरफ घूमता है अंतरिक्ष में और सिग्नल को कनेक्ट करता है पृथ्वी से, पृथ्वी में जोड़ता है सिग्नल को। यानी कि सैटेलाइट एक बॉडी है जो पृथ्वी के चारों तरफ घूमते रहता है और वो वहां से सिग्नल को भेजता है। जैसे आज हम लोग लाइव मैचेस देखते हैं, क्रिकेट मैच भी दिख रहा है, हम लोग टीवी पे आराम से लाइव मैच देख रहे हैं। तो ये कैसे संभव है? ये लाइव जो टेलीकास्ट जो है पूरी दुनिया में कहीं भी कोई न्यूज़ तुरंत घटती है और हमें तुरंत वहाँ का दृश्य दिखता है, न्यूज़ चैनल वाले तुरंत उसको लाइव दिखाने लगते हैं। तो आखिर में कैसे संभव हो रहा है? ये संभव हो रहा है इसी सैटेलाइट के द्वारा, इसी सैटेलाइट के द्वारा जो पृथ्वी पे हमारे अंतरिक्ष में घूम रही है और वो तुरंत वहां से सिग्नल प्राप्त करके और तुरंत जो है दूसरे नेटवर्क पे वो तुरंत सिग्नल को सेंड करता है। और ये इतना जल्दी होता है कि आप देख भी नहीं सकते हैं और आप समझ भी नहीं सकते हैं, है ना। कोई भी अवार्ड सेरेमनी हो रहा है या कोई क्रिकेट मैच का लाइव प्रसारण चल रहा है तो आप उसे तुरंत आराम से देख सकते हो लाइव टेलीकास्ट। और ये सिर्फ और सिर्फ किसके कारण हो रहा है? ये सैटेलाइट के प्रभाव के कारण हो रहा है। इम्पैक्ट मतलब होता है प्रभाव, सैटेलाइट यानी अंतर उपग्रह के प्रभाव के कारण हो रहा है। देखिए आपका बुक में सैटेलाइट का दृश्य दिया हुआ है, ये इस तरह से चिड़िए की आकार का होता है, ये दोनों जो है और इसमें बीच में ये है, है ना। कहता है आज हम लोग वेराइटी ऑफ टीवी चैनल्स देखते हैं और उसमें जो है हम लोग प्रतिदिन डेली अलग अलग तरह के चैनल्स देखते हैं। आज इंटरनेट जो काम कर रहा है, ये सारे चीज़ें सैटेलाइट के बेस पे काम कर रहा है। अगर सैटेलाइट ना हो तो हमारा इंटरनेट फेल है, सारी चीज़ें फेल है। तो Communication के साधन में आज सन जो उपग्रह है यानी मैनमेड सैटेलाइट है, उसका बहुत बड़ा ही जो है योगदान रहा है। कहा जाता है कि कोई आप उदाहरण बता सकते हो भारत के आर्टिफिशियल सैटेलाइट का, तो यस, सबसे पहला सैटेलाइट जो है हमारे भारत में बेचा गया था, हालांकि बुक में नहीं दिया हुआ है लेकिन मैं अलग से आपको बताऊंगा। आर्यभट्ट, आर्यभट्ट जो था वो एक पहला आर्टिफिशियल सैटेलाइट था जो भारत की ओर से अंतरिक्ष में भेजा गया था। आर्यभट्ट जो था वो पहला अंतरिक्ष जो है उपग्रह था जिसको भारत की ओर से भेजा गया था। उसके बाद INSAT one, INSAT one, INSAT one A, INSAT one B, INSAT one B INSAT का मतलब क्या हुआ? इनसेट मालूम जाने इन माने इंडिया और सेट मतलब सैटेलाइट और वन यानी पहला। क्लियर? तो इस तरह से जो है, अगर कुछ इसमें समझ में नहीं आया होगा तो मैं अगले दिन फिर से थोड़ा सा इसके बारे में बताऊंगा, फिर अगले चैप्टर नंबर थर्टीन में हम लोग चलेंगे। तो तब तक के लिए thank you and have a nice day.